Hello everyone, welcome to PrepShep, है ना। SOM को स्टार्ट करने जा रहे हैं। SOM एक ऐसा सब्जेक्ट है सिविल एंड मैकेनिकल वालों के लिए कि जिसका एक तो Weitage हर एग्जामिनेशन, भले से कोई सी भी एग्जामिनेशन हो, यदि उसमें civil engineering या फिर mechanical engineering के बारे में पूछा जाता है तो SOM का Weitage है वहाँ पे इम्पोर्टेंट माना जाता है इस सब्जेक्ट को, ठीक है। दूसरा ये है कि ये इस सब्जेक्ट के कंसेप्ट अगले वाले सब्जेक्ट्स में यूज़ होते ही होते हैं, है ना। तो ये सब्जेक्ट हमारे लिए दो चीज़ों के लिए इम्पोर्टेंट हो ही जाता है। एक तो हमें मार्क्स चाहिए रहते हैं एग्जामिनेशन में, तो ये स्कोरिंग सब्जेक्ट हो सकता है क्योंकि इसका Weitage होता है। ऊपर से ये सब्जेक्ट में क्या होता है, न्यूमेरिकल्स होते हैं, जिनका कमांड अच्छा होता है न्यूमेरिकल्स पे, तो उन लोगों को इजी टू स्कोर हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, इस सब्जेक्ट को बच्चों को बहुत सारे डाउट्स आते हैं, कैसे कि यदि मान लो मतलब वैसे तो ट्वेल्थ तक का पढ़ना ज़रूरी होता है इसमें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो ट्वेल्थ वाले कंसेप्ट यूज़ होते हैं, है ना। पर क्या होता है कि अभी फ़िलहाल लॉकडाउन में या फिर बहुत सारा कॉलेजेस बंद है, है ना, तो बच्चों को दिक्कतें हो जाती है। किस लिए? क्योंकि पढ़ाई से उनका डिस्टेंसिंग हो गया है ना, पढ़े हैं नहीं और वो सब पुरानी बातें हो गई हैं। तो हमने क्या किया है, second year and third year वालों के लिए इसमें हर एक चीज़ जो कि बतानी चाहिए या फिर नेसेसरी है प्रिपरेशन वाइज, वो सारी चीज़ें मैंने SOM में बताई गई बताई है। उसको अच्छे से डिज़ाइन किया है इस वे में ताकि किसी को भी जैसे मोमेंट ऑफ इनर्शिया लेने में या फिर सीजी या सेंटर ऑफ या फिर फोर्सेस वगैरह क्या होता है, सब भी कुछ अच्छे से मैंने बताया, ठीक है। तो Weitage देख लेते हैं, हमारा गेट का Weitage देखते हैं। गेट में गेट में सिविल वालों के लिए it is six to eight marks, है ना, और मैकेनिकल वालों के लिए भी ये सिक्स टू एट मार्क्स है। लेकिन ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये तो सिर्फ SOM का है, लेकिन ओवरऑल यदि देखें तो करीबन फिफ्टीन टू एटीन मार्क्स, क्योंकि बहुत सारे जैसे आरसीसी में यूज़ होना है, इसके कंसेप्ट स्टील्स में यूज़ होना है, स्ट्रक्चर में यूज़ होना है, है ना, मैकेनिकल वालों के लिए भी नेक्स्ट सब्जेक्ट्स वगैरह में यूज़ होता है, तो उनका Weitage वहाँ बढ़ जाता है। यदि ESE के लिए देखें हम, है ना, तो पहला प्रीलिम्स के लिए देखें, है ना, प्रीलिम्स के लिए फोर्टी मार्क्स के अराउंड थर्टी फाइव टू कितना 35 टू 40 मार्क्स, काफ़ी ज़्यादा Weitage रखता है। यहाँ पे भी ये 35 टू 40 मार्क्स रखता है, क्योंकि ये सब्जेक्ट इम्पोर्टेंट है, पढ़ने में भी मज़ा आता है, लेकिन जो लोग इसमें उलझ जाते हैं फिर उन उन लोगों को ये सब्जेक्ट छोड़ना ही पड़ जाता है। तो मैं यही चाहता हूँ कि वो सब्जेक्ट किसी को छोड़ना ना पड़े। मतलब वो उलझते कहाँ हैं, क्योंकि उनके बेसिक्स क्लियर नहीं होते हैं। ट्वेल्थ वगैरह के टीचर्स बता देते हैं कि ये तो वहाँ पढ़ा था, तो वो बच्चे को ऐसा लगता है कि यार शायद मैंने या तो पढ़ा नहीं है या फिर मैं समझने के लिए कैपेबल नहीं हूँ। तो इस चीज़ में वो क्या हो जाता है, उनका सब्जेक्ट से मतलब जिसे होता है ना कि एक सब्जेक्ट से अपनापन जो होता है वो हट जाता है, है ना, तो उसके कारण वो छोड़ देते हैं। लेकिन ये सब्जेक्ट बहुत प्यारा सब्जेक्ट है, न्यूमेरिकल्स अच्छे आते हैं इसमें। इसमें यदि कुछ न्यूमेरिकल्स करते हैं तो हाँ लगता है कि हाँ हम सोचते हैं, अच्छे से सोचते हैं, ठीक है। वैसे ही इसमें यदि मेंस का देखें तो मेंस में 80 मार्क्स के अराउंड, मतलब सोच सकते हो एक पेपर 300 मार्क्स का है, उसमें 80 मार्क्स तो सिर्फ 100 ही दे देता है, ठीक है। 80 मार्क्स के अराउंड इधर भी होगा, है ना, ठीक है। तो ये हो गई Weitage की बात। तो हमें Weitage वाइज तो पता चल गया कि गेट में भी यदि सिक्स टू एट मार्क्स का है तो ये तो सिर्फ सोम का है, बाकी दूसरे सब्जेक्ट्स वगैरह टोटल मिला के हमें कम से कम फिफ्टीन टू एटीन मार्क्स मिल ही जाते हैं, ठीक है। यदि syllabus की बात करें तो syllabus में हमें पढ़ना है shear force and bending moment, ठीक है, स्ट्रेस एंड स्ट्रेन पढ़ना है, क्योंकि देखो shear force and bending moment में हम क्या फोर्सेस एंड मोमेंट्स के बारे में पढ़ते हैं, फिर उन फोर्सेस एंड मोमेंट्स के कारण स्ट्रेसेस जनरेट होते हैं, स्ट्रेसेस जनरेट होने के बाद उनका कन्वर्जन की इनके कॉम्बिनेशन से क्या क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है, कितना मैक्सिमम बन रहा है, कितना मिनिमम बन रहा है, ठीक है। डिफ्लेक्शन भी पढ़ते हैं हम, टॉर्शन के कारण and shear stress and bending stresses के कारण जो उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है वो पढ़ते हैं, है ना। सिलेंडर एंड स्फीयर के के अंदर भी कितने किस टाइप से स्ट्रेसेस का वेरिएशन होता है वो भी पढ़ते हैं, और एंड में हम कॉलम एंड स्प्रिंग के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। इसमें यदि मैं Weitage वाइज बात करूं कि हमारे मेजर चैप्टर्स कौन से हैं, तो उसमें first first second third fourth and seventh, यदि इन पांच चैप्टर्स को देखें तो ये कम से कम sixty to seventy percent of syllabus है। मतलब इसमें कंटेंट भी ज़्यादा है, इन, इनका Weitage भी ज़्यादा है और इम्पोर्टेंस भी ज़्यादा है, ठीक है। जिसका जितना ज़्यादा इम्पोर्टेंस उसको पढ़ने में उतना ज़्यादा मज़ा आता है इस वाले सब्जेक्ट के लिए, तो यही है, ठीक है। तो हम लोग इनको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे सारे, वैसे तो सारे को ही अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन इनके क्वेश्चंस भी मैंने बहुत करवाए हैं, मतलब यदि देखा जाए तो इनके कंसेप्ट्स को हमने चुन चुन के इनके क्वेश्चंस मैंने सारे के सारे प्योर मतलब पूरे के पूरे सॉल्व करवाए हैं ना। तो उसमें दिक्कत होगी नहीं सॉल्यूशन में। ऊपर से मैंने handout वगैरह दिया है, उसमें एक एडिशनल क्वेश्चंस, ठीक है। अब यदि नेक्स्ट बात करें हम प्रिपेयर कैसे करना है इस सब्जेक्ट को, तो इस सब्जेक्ट की एक खासियत है कि इसमें थ्योरीज यदि देखा जाए तो नहीं है, मतलब यदि देखा जाए तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ थ्योरी है, है ना। तो इसमें क्या है, प्योरली कंसेप्ट बेस पे, मतलब यदि फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स है, है ना, तो हम लोग क्या ट्राई करते हैं कि हम उसको उसी लेवल से पढ़ते हैं। कैसे कि फिजिक्स और मैथमेटिक्स मैंने अच्छे से बताया, पहले फिजिक्स के कंसेप्ट वगैरह बताए, है ना। जब एक बार वो समझ में आने लग जाते हैं, है ना, मैथमेटिक्स को कैसे यूज़ करना है इसमें वो बताया है, ठीक है। उसके बाद इसमें न्यूमेरिकल्स आएंगे, न्यूमेरिकल्स को हमें अच्छे से करना है, तो मैंने handout दिया है, उसमें लगभग कंसेप्चुअल क्वेश्चन है टोटल, सारे के सारे कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। तो मैंने सभी को लगभग सॉल्व करवाया है, जो भी नेसेसरी है, मतलब एटी टू नाइन्टी परसेंट उसमें सॉल्व करवाया है। उसके अलावा आप लोगों को एक थोड़ा सा काम करना है कि हर दिन जैसे जैसे आपकी क्लासेस प्रोग्रेस करती है, आपको पर डे टेन क्वेश्चन गेट के और थर्टी क्वेश्चन ESE के लगाना है। यदि आपका चैप्टर तीन दिन में ख़त्म होता है तो गेट में थर्टी क्वेश्चन ही होंगे उस चैप्टर से, है ना, तो वो ख़त्म हो जाएंगे। तो आपका क्या होगा कि एक चैप्टर के साथ में क्वेश्चंस भी कंप्लीट होते जाएंगे। उससे क्या होगा कि आपका जिस तरह से आपने पढ़ा है उसके साथ आपने फिर अप्लाई किया है और उसमें जो भी डाउट आएगा उसको सॉल्व किया है, तो आपका एक तरह से वो कंप्लीट साइकिल होता है कि हाँ हमने वो चैप्टर पढ़ लिया है। यदि आप सिर्फ लेक्चर्स देखोगे तो वो भी ठीक नहीं है, और सिर्फ आप न्यूमेरिकल्स करोगे वो भी ठीक नहीं है। तो एक कंप्लीट साइकिल में हमें देखना है और अप्रोच इसी तरह से करना है, पेंडिंग वर्क नहीं करना है, है ना। तो मज़े आएंगे, फिर डाउट्स वगैरह जो भी आएगा उसके लिए हम है ही है। तो बस स्टार्ट करते हैं, ठीक है।